tuni chidiya और उसकी सुंदर सी बेटी का नाम नीला था। वे एक छोटे से गांव में रहती थी, जहां सारे परिवार एक बड़े पेड़ के नीचे अपने अपने घरों को सुरक्षित महसूस करते थे। एक दिन tuni chidiya ने नीला के साथ बैठकर सोने के पेड़ के ऊपर एक नए योजना की बात की। बिल्कुल माँ, हमें एक नया साहस करना चाहिए, बोली नीला उत्साहित होकर। तब टुनी ने बताया, हमें अपने गांव को और बेहतर बनाने का सोचना चाहिए। हमारे पास कई सुंदर फूल हैं जो हम दूसरे गांव वालों को बेचकर अच्छा खासा पैसा कमा सकते हैं। नीला मुस्कराई और बोली, माँ, यह एक शानदार विचार है। हम एक सुंदर बाग बना सकते हैं और लोगों को फूल बेचकर गांव को समृद्धि में मदद कर सकते हैं। tuni chidiya और नीला ने मिलकर गांव वालों को सुंदर फूलों का बाग बनाने की योजना बताई और सभी ने इसे खुशी खुशी स्वीकार किया। बाग की तैयारी में टुनी और नीला ने सभी को साथ मिलकर मदद की और बहुत ही जल्दी गांव में एक खूबसूरत फूलों का बाग खड़ा हो गया। गांव वालों को बड़ा आश्चर्य हुआ जब उन्होंने देखा कि उनके छोटे से गांव में इतना सुंदर बाग कैसे खड़ा हो गया। सभी ने tuni chidiya और नीला की मेहनत की सराहना की और उन्हें बहुत सारी शुभकामनाएं दी। इसके बाद नीला ने देखा कि उसके मामा कालू मामा गांव में एक अच्छा साथी बनने की कोशिश कर रहे थे। वह उनकी मदद करने का निर्णय लिया और तब से उनका संबंध एक नए मोड़ पर बदल गया। कालू मामा गांव का सबसे मजेदार और आलसी कौआ था। वह हमेशा लोगों को हंसाता और मजबूती से काम करने को कहता था, लेकिन उसकी अपनी कमजोरी थी। नीला ने देखा कि कालू मामा की आलसी आदतें उसे कैसे कठिनाइयों में डाल रही थी और उसने उससे बातचीत करने का निर्णय किया। कालू मामा, आप बहुत मजेदार हैं, लेकिन अगर आप अपनी आलसी आदतों को बदल लेंगे तो आप और भी मजबूत हो जाएंगे, नीला ने कहा। कालू मामा ने पहले तो ठोकर खाई, लेकिन फिर उसने नीला की सीखों को सुना और उसने खुद को सुधारने का निर्णय लिया। नीला ने कालू मामा को सहायक बनने में मदद की और उसने उसे दिन-ब-दिन मेहनती बनाया। उन्होंने एक साथ कई परियोजनाओं में मिलकर काम किया और गांव में नए नए परिवर्तन लाया। गांव के लोगों ने देखा कि कालू मामा ने अपनी आलसी आदतें छोड़ दी और उसने कैसे मेहनत करके गांव के विकास में मदद की। उन्होंने उसे सराहा और उसे गांव का सम्मान दिया।
इसी बीच नीला की दोस्त नीला चिड़िया ने भी गांव की सुंदरता को और बढ़ाने का निर्णय लिया। वह नए पेड़ पौधों को लगाने का कार्य करने लगी और उसने गांव को एक हरित पर्यावरण में बदलने के लिए कई पहलुओं पर ध्यान दिया। गांव की बेटी नीला और उसकी मां तुनी चिड़िया ने मिलकर गांव को नए रंग में रंगने का कार्य किया। उनकी मेहनत और समर्पण ने गांव को समृद्धि की ओर बढ़ने में मदद की और वह एक सुंदर, समृद्धि भरा गांव बन गया। इस कहानी से हमें यह सीखने को मिलता है कि मिलकर काम करने और एक दूसरे की मदद करने से हम अच्छे परिणाम प्राप्त कर सकते हैं और हमें अपने समुदाय की सेवा करने का आनंद आता है।
Which story did you like? Tell us in the comment box and like and share. Don't forget to subscribe to our story.